नमस्कार। बच्चों के EXAM चल रहे हैं, पेरेंट्स को टेंशन, बच्चों को टेंशन, EXAM में अच्छे नंबर लाने, EXAM में टॉप करना, मुझे दूसरों से आगे निकलना है। लेकिन स्टूडेंट की सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है पता है आपको? वो सबसे यही क्वेश्चन करते हैं कि सर हम पढ़ते तो खूब है लेकिन याद नहीं रहता, जब EXAM देने जाते तो भूल जाते हैं। EXAM में याद कैसे रखें, पढ़ा हुआ याद कैसे रखें, बच्चों की सबसे बड़ी यही प्रॉब्लम होती है। अभी हाल ही में इंडिया के बहुत बड़े मनोवैज्ञानिक मनोवैज्ञानिक चिकित्सक ने एक फॉर्मूला बताया स्टूडेंट के लिए। वो फॉर्मूला बहुत ही कारगर हो सकता है स्टूडेंट के लिए। एस क्यू थ्री आर, ये फॉर्मूला अगर इसके अनुसार आप चलोगे ना तो आपके मार्क्स भी अच्छे आएंगे और आप क्लास में दूसरों से आगे भी बढ़ोगे। यह वीडियो स्टूडेंट और पेरेंट्स दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। पेरेंट्स को यह जानना चाहिए कि अपने बच्चों को किस तरह से पढ़ाया जाए, और स्टूडेंट को भी यह जानना चाहिए कि मुझे किस तरीके से पढ़ना चाहिए कि मेरे EXAM में मेरे नंबर अच्छे आए। तो एस क्यू थ्री आर का रूल्स फॉर्मूला क्या है ये देखिए। सबसे पहले देखिए एस का मतलब क्या होता है। एस का मतलब होता है सर्वे। आपके पास कोई बुक है, हिंदी की बुक है, इंग्लिश की बुक है, मैथमेटिक्स की बुक है, पूरी बुक है, आपको पता है सब स्टूडेंट को पूरी बुक पढ़ना है, ठीक है पढ़ना है। एस का मतलब होता है सर्वे। आप उस बुक में आपको सर्वे करना है डिफरेंट डिफरेंट पार्ट का कि कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। ठीक है, आपको सारा सिलेबस पढ़ना है लेकिन सर्वे भी तो करना है। बहुत से लोग क्या करते हैं, सर्वे करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि वो देखते हैं कि वाकई में क्या चीज महत्वपूर्ण है। तो आपको भी पूरी बुक है, उस पूरी बुक में सर्वे करना है, एक एक पार्ट का सर्वे करना है कि कौन सी चीज किस जगह पे और क्या इंपॉर्टेंट रोल रखती है। तो एस का मतलब यही होता है कि आपकी हिंदी की बुक हो, इंग्लिश की हो या कोई सी भी हो, उस पूरी बुक का सर्वे करें और आप एक एक चीज नोट करें कि क्या चीज इंपॉर्टेंट है। सेकंड क्यू, क्यू का मतलब होता है क्वेश्चन। आपने पूरी बुक का सर्वे कर लिया है, फिर आप पूरी बुक पढ़ लिए, फिर आप अपने आप से क्वेश्चन करें कि यार मैंने पूरी बुक पढ़ी, यार मेरे हिसाब से इस बुक में कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। खुद से क्वेश्चन पूछे कि यार कौन सा क्वेश्चन EXAM में आ सकता है। इसके अलावा आप जो आपके उस विषय के टीचर हैं उनसे पूछिए जाकर कि सर इस पूरी बुक में कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कौन कौन से क्वेश्चन आ सकते हैं।
आपके जो टीचर पढ़ाते हैं ना उस बुक से रिलेटेड, जो कोई हिंदी पढ़ाता तो हिंदी से पूछिए, इंग्लिश पढ़ाता तो इंग्लिश से पूछिए, इंग्लिश वाले टीचर से पूछिए सर इसमें कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। उन टीचर को बहुत बड़ा अनुभव होता है, वो इतने सालों से पढ़ा रहे होते हैं, उनको पता है कि EXAM में कौन से क्वेश्चन आ सकते हैं। ज्यादा नहीं तो 50% क्वेश्चन तो उनके बताए हुए मिल ही जाएंगे 100%, क्योंकि उनका ये अनुभव बोलता है। और फिर आप भी तो सर्वे करते हो पूरा बुक का, आपको भी तो अपने आप से भी तो पूछिए कि कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो सकता है, तो ये जरूर आप करना। फिर थ्री आर, थ्री आर का मतलब ये होता है, फर्स्ट आर का मतलब होता है रीड। रीड यानी नियमित पढ़ाई करें, कंसिस्टेंसी। साल भर का आप पढ़ाई करते हो तो क्या करते हो, साल भर मौज मस्ती करते हो, और जब EXAM के टाइम में पढ़ते हो तो उस वक्त आप एक्सपेक्ट करते हो कि मेरा नंबर अच्छा है, तो कैसे आएंगे? नहीं आएंगे। पूरे साल भर भले ही आप 2 घंटा कर पढ़ो या 1 घंटा पढ़ो, लेकिन अगर आप कंसिस्टेंसी से पढ़ोगे, नियमित पढ़ाई करोगे, तो वह पढ़ाई दूसरों से आपको आगे निकालेगी। तो आपको नियमित पढ़ाई करना जरूरी है, कंसिस्टेंसी के साथ पढ़ाई करना जरूरी है, तभी आप दूसरों से ज्यादा नंबर लाओ। नियमित पढ़ाई करना। सेकंड आर का मतलब होता है रिसाइट। जो आपने पढ़ा है उसे दोहराए। जैसे आपने भी पाठ पढ़ा है तो उस पाठ को वापस दोहराए, आधे घंटे एक, जैसे सुबह आपने पाठ पढ़ा है तो शाम को उसको दोहराए, बोल बोल कर दोहराए, बोल बोल कर पढ़े। अगर आप किसी चीज को बोल बोल कर पढ़ोगे ना तो वह आपके दिमाग में जल्दी फिट होगी। उस पाठ को पहले, जो कोई कठिन पाठ होता है ना, उस पाठ को पहले समझे कि यार वो क्या कह रहा है, फिर उसे 2-3 बार उसकी रीडिंग करें और फिर आप उसको दोहराएं, तो यह आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट साबित होता है आपके EXAM के लिए। थर्ड आर, थर्ड आर का मतलब होता है रिव्यू, रिव्यू, रिवीजन। पूरी बुक ने आपने सर्वे कर लिया, पूरी बुक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपने तय कर लिए, सर से पूछ लिए, खुद से पूछ लिए, फिर आप रिव्यू करिए, रिवीजन करिए। बार बार आप रिवीजन करोगे, कहते हैं ना किसी चीज को आप बार बार दोहराते हो तो वो आपके दिमाग में फिट हो जाती है। तो रिवीजन करना बहुत ही मस्ट है। उस चीज का रिव्यू करिए और बार बार रिवीजन करते जाइए, आपके दिमाग में फिट हो जाएगी। तो ये फॉर्मूला स्टूडेंट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित हो, हो सकता है। एस यानी सर्वे करिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नोट करिए, क्वेश्चन खुद से या टीचर से पूछिए कि कौन सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। थ्री आर, थ्री आर मतलब एक नियमित पढ़ाई करें, कंसिस्टेंसी के साथ में पढ़ाई करें। सेकंड आर रिव्यू, रिवीजन करें, दोहराए, जो पाठ पढ़ा है आप उसे दोहराएं, बोल बोल कर दोहराएं, आपको याद होगा। थर्ड आर रिव्यू रिवीजन, यानी आपने जो भी पढ़ा है उसको बार बार रिवीजन करें, तो यह आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही अच्छा साबित हो सकता है। यह फॉर्मूला आप अपनाओगे तो आपके EXAM में अच्छे नंबर आ सकते हैं, आप दूसरों से आगे निकल सकते हैं, आप दूसरों से टॉप कर सकते हैं।